अग्सर साय नए पोई फोगता को अगटा देख लिखा एक मिनार के आधार से एक मिनार के सिखर का उज़िए सबसे पहले बात है एक मिनारा और दूसरा दूसरा देखो मिनार अफेसा उन्हों चोटी है और मौन छोटा उटी कहा है अब उसने कहता है को मिनार के आधार से भवन के सिखर का यह सिखर हो गया लोहन का भवन के सिखर का उन्हें कोड कितना हो गया अब निदी मिनार के उचाई पचास मिटर मिनार को जिती एवी और इसके उचाई कितने हैं पचास मिटर तो बहुंद के उचाई का आधार आपने लिखेंगे माना एवी एक मिनार है जिसके उचाई है इसके उचाई है अब ने पचास मिटर मिनार के पचास मिटर तथा सिडी एक भवन है जिसके उचाई, बवन के उचाई कि आपके में हैं, इसके उचाई कितनी है, एच अचाई, दिखो इसमें दो तिरुए रहाएं, एक तो तिरुए होगी, A, B, V, ठीक है, और एक तिरुए कौन सी है, B, C, D, दुनों के अधार समान है, तो हम क्या दों कि इसको आधार को X को आ सुली तिरुद में ले लेता है, A, B, D में, तिरुद, A, B, D में, कौन्चे तिरुद में बता है, अच्छे हां पोना लेंगा है, ऐसे, A, B, D, A, B कितनी है, 50, B, D कितनी है, X, और कोण कितना है यह वाला, 60, तो यह हो गया लंब, यह हो गया आधा, लंबटे आलार किसके उ साथमा है ऎख, लंब बटे आलार, आधा 10कील लंब कितना है, 25,000, कितना है, जास है, 26,000, कितना है, 25,000, 5,000, 10,5, इसको में ऐसी पुना देए हाँ आपको B C D यह X माल निए यह H ताप और यह तना मोड है, 30 ऐसी करेंगे लंग बते आदा, लंग बते आधार पराबर किस के आगे 10 30 100 शबके 10 H बते X पराबर 10 30 ना मागे, एक बते रूट 3 है सबहर क्या तुम्हें ग्या झाहिए सभी ग्रफ बिष्क से एक्स कावान ए रखने मात भार हाँ पचास बटे रुट तीन और रुट तीन स्वाइश की मुझा जाएगी एच बराबर पचास बटे तीन इसलिए बवन की हुचाहिए बराबर पचास बटे तीन मिट जाएगी